एक महीने में बनोगे करोणपती फिर मत कहना बताया नहीं तो आईए दोस्तों जानते हैं आज के इस वीडियो में लेकिन दोस्तों आपको एक बात का विशेश ध्यान रखना है नमक को डालते समय आपको कोई देखे न दोस्तों कई वर्षों के बाद जाकर के ऐसा विशेश संयोग बना है नमक का यह विशेश उपाय करने से राहु दोश पित्र दोश मंगल दोश भयंकर से भयंकर शनी दोश और दोस्तों यहाँ पर सबसे अहम है काल सर्प दोश जो कि वह भी मात्र इस नमक के उपाय से शीग्र ही दूर हो जाता है दोस्तों नमक का यह उपाय हम भी जरूर करते हैं शत प्रतिशत आप धनवान हो जाएंगे नमक का यह उपाय आपकी काया पलट कर रख देगा भगवान शिवजी आपसे प्रसन्न हो जाएंगे माता पार्वती दोनों हाथों से धन की वर्षा करेंगे साक्षातकार काल भी कुछ नहीं कर पाएगा इस उपाय से कंगाल भी हो जाएंगे धनी और दिन दुगनी रात चौगूनी होगी तरक्की दोस्तों नमक में ऐसा क्या है जो शीग्र ही किसी भी व्यक्ति को रंग से राजा बना देता है महाधमनी बना देता है नमक में ऐसा क्या है जो धन दौलत को तेजी से खीचने का काम करता है अगर आप नमक के पीछे की पनताल करेंगे और इसकी असलियत को जान लेंगे तो आप भी हो जाएंगे धन्वान दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दे यह उपाए इस पावन पवित्र माह में आपको करना बहुत ही आवश्यक है क्योंकि भरोसे से ही ईश्वर को पाया जा सकता है और भरोसा ही आपकी सच्चाई है भरोसा ही आपकी ताकत भी है अगर आपने इस उपाए पर भरोसा कर लिए तो आप साक्षात महादेव की कृपा हासिल कर लेंगे क्योंकि भरोसे से ही सारे कारे होते हैं और परिपूर्ण और सफल होते हैं और देखिए दोस्तों, भरोसे पर ये दुनिया कायम है, अगर भरोसा नहीं, ये दुनिया भी कबकी नश्ट हो चुकी होती दोस्तों, पुराने समय से नमक का प्रयोग किया जाता है, नमक न केवल हमारे भोजन को स्वादिष्ट बनाता है, ना जाने कितने अंगिनत अगर मनुष्य के अंदर नमक की कमी हो जाए, तो वह शरीर भी खराब हो सकता है, माना जाता है कि नमक न केवल हमारे जीवन का हिस्सा है, बलकि नमक सबसे जल्दी करोणपती भी बना देता है, नमक चमतकारिक रूप से लाभ प्रदान करता है, नमक के अंदर पॉजिटि तो वह कभी भी करोणपती बन सकता है, नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित हैं, अगर जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वह निश्चित तोर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है, वह शीग घरही धनी हो सकता है, नमक का यह उपाय रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है, परन्तु दोस्तों याद रहे, दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है, दोस्तों भगवान शिव का जयकारा लगाते हुए विडियों को शुरू करते हैं दिल से, कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव दोस्तों, सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं, वो आपकी काया पलट कर रख देगा, आपको पूरी तरह से धनी बना देगा, नमक का यह विशेश उपाय करने से, राहु दोश, पित्र दोश, मंगल दोश, भयंकर से भयंकर, शनी दोश, और दोस्तों यहाँ पर सबसे अहम है कालसर्प दोश, जो कि वह भी मात्र इस नमक के उपाय से शीग्र ही दूर हो जाता है, दोस्तों नमक का यह उपाय हम भी जरूर करते हैं, शत प्रतिशत आप धनवान हो जाएंगे, नमक का यह उपाय आपकी काया पलट कर रख देगा, भगवान भोलेनात आप से हो जाएंगे, माता इस पावन पवित्र माह में आपको करना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि भरोसे से ही ईश्वर को पाया जा, सकता है और भरोसा ही आपकी सच्चाई है, भरोसा ही आपकी ताकत भी है, अगर आपने इस उपाय पर भरोसा कर लिए, तो आप साक्षात महादेव की कृपा हासि कर लेंगे, क्योंकि भरोसे से ही सारे कार्य होते हैं और परिपूर्ण और सफल होते हैं, और देखिए दोस्तों, भरोसे पर ये दुनिया कायम है, अगर भरोसा नहीं, ये दुनिया भी कब की नश्ट हो चुकी होती दोस्तों, पुराने समय से नमक का प्रयोग किया जाता ह नमक न केवल हमारे भोजन को स्वादिष्ट बनाता है ना जाने कितने अंगिनत फायदे हमें देता है अगर मनुष्य के अंदर नमक की कमी हो जाए तो वह शरीर भी खराब हो सकता है माना जाता है कि नमक न केवल हमारे जीवन का हिस्सा है बलकि नमक सबसे जल्दी करोणपती भी बना देता है नमक छमतकारिक रूप से लाब प्रदान करता है नमक के अंदर पॉजिटिव उर्जा का भंडार भरा हुआ है नमक रसोई की शान कहे जाने वाले अपने अंदर ना जाने कितने ही ऐसे राज्य छुपा कर बैठा है अगर मनुष्य को पता चल जाए तो वह कभी भी करोणपती बन सकता है नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित हैं अगर जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वह निश्चित तोर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है वह शीग्र ही धनी हो सकता है नमक का यह उपाय रातो रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है परंतु दोस्तों याद रहे दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है दोस्तों भगवान शिव का जयकारा लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव दोस्तों सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं वो आपकी काया पलट कर रख देगा आपको पूरी तरह से धनी बना देगा नमक का यह विशेश उपाय करने से राहु दोश, पित्र दोश, मंगल दोश, भयंकर से भयंकर, शनी दोश और दोस्तों यहाँ पर सबसे अहम है कालसर्प दोश जो कि वह भी मात्र इस नमक के उपाय से शीगर ही दूर हो जाता है दोस्तों, नमक का यह उपाय हम भी जरूर करते हैं शद प्रतिशत आप धनवान हो जाएंगे नमक का यह उपाय आपकी काया पलट कर रख देगा भगवान भोलेनात आप से हो जाएंगे माता पारवती दोनों हाथों से धन की वर्शा करेंगे साक्षातकार भी कुछ नहीं कर पाएगा इस उपाय से कंगाल भी हो जाएंगे धनी दिन दुगनी रात चौगुनी होगी सबसे पहले तो आपको बता दें यह उपाय इस पावन पवित्र माह में आपको करना बहुत ही आवश्यक है क्योंकि भरोसे से ही ईश्वर को पाया जा सकता है और भरोसा ही आपकी सच्चाई है भरोसा ही आपकी ताकत भी है अगर आपने इस उपाय पर भरोसा कर लिया तो आप साक्षात महादेव की कृपा हासिल कर लेंगे क्योंकि भरोसे से ही सारे कार्य होते हैं और परिपूर्ण और सफल होते हैं और देखिए दोस्तों भरोसे पर ये कायम है अगर भरोसा नहीं तो ये दुनिया भी कब की नश्ठ हो चुकी होती दोस्तों पुराने समय से नमक का प्रयोग किया जाता है नमक न केवल हमारे भोजन को स्वादिश्ट बनाता है नमक न जाने कितने अंगिनत फाइदे हमें देता है अगर मनुष्य के अंदर नमक की कमी हो जाए तो वह शरीर कभी भी खराब हो सकता है माना जाता है कि नमक न केवल हमारे जीवन का हिस्सा है बलकि नमक सबसे जल्दी करोणपती भी बना देता है नमक चमत कारिक रूप से लाब प्रदान करता है नमक के अंदर पॉजिटिव उर्जा का भंडार भरा हुआ है नमक रसोई की शान कहे जाने वाले अपने अंदर ना जाने कितने ही ऐसे राज्य छुपा कर बैठा है अगर मनुष्य को पता चल जाए तो वह कभी भी करोणपती बन सकता है नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित हैं अगर जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वह निश्चित तौर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है वह शीग रही धनी हो सकता है नमक का यह उपाय रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है पापा ने बोला इस मैने का रेंट इस लेन देर की दुनिया में परन्तू दोस्तों याद रहे दिल से किया हुआ कार्य जरूर सपल होता है दोस्तों भगवान शिव का जयकारा लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव दोस्तों सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं वो आपकी काया पलटकर रख देगा आपको पूरी तरह से धनी बना देगा नमक का यह विशेश उपाय करने से राहुदोश पित्र दोश मंगल दोश भयंकर से भयंकर शनी दोश और दोस्तों यहाँ पर सबसे अहम है कालसर्प दोश जो कि वह भी मात्र इस नमक के उपाय से शीग्र ही दूर हो जाता है दोस्तों नमक का यह उपाय हम भी जरूर करते हैं शत प्रतिशत आप धनवान हो जाएंगे नमक का ये उपाय आपकी काया पलट कर रख देगा भगवान भोलेनात आप से हो जाएंगे माता पारवती दोनों हाथों से धन की वर्षा करेंगे साक्षातकार भी कुछ नहीं कर पाएगा इस उपाय से कंगाल भी हो जाएंगे धनी दिन दुगनी राद चौगुनी होगी सबसे पहले तो आपको बता दें ये उपाय इस पावन पवित्र माह में आपको करना बहुत ही आवश्यक है क्योंकि भरोसे से ही ईश्वर को पाया जा सकता है और भरोसा ही आपकी सच्चाई है भरोसा ही आपकी ताकत भी है अगर आपने इस उपाय पर भरोसा कर लिया तो आप साक्षात महादेव की कृपा हासिल कर लेंगे क्योंकि भरोसे से ही सारे कार्य होते हैं और परिपूर्ण और सफल होते हैं और देखिए दोस्तों भरोसे पर ये कायम है अगर भरोसा नहीं तो ये दुनिया भी कपकी नश्ट हो चुकी होती दोस्तों पुराने समय से नमक का प्रयोग किया जाता है नमक न केवल हमारे भोजन को स्वादिश्ट बनाता है नमक न जाने कितने अंगिनत फायदे हमें देता है अगर मनुष्य के अंदर नमक की कमी हो जाए तो वह शरीर कभी भी खराब हो सकता है माना जाता है कि नमक न केवल हमारे जीवन का हिस्सा है बलकि नमक सबसे जल्दी करोणपती भी बना देता है नमक चमतकारिक रूप से लाभ प्रधान है नमक के अंदर पॉजिटिव उर्जा का भंडार भरा हुआ है नमक रसोई की शान कहे जाने वाले अपने अंदर ना जाने कितने ही ऐसे राज्य छुपा कर बैठा है अगर मनुष्य को पता चल जाए तो वह कभी भी करोणपती बन सकता है नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाए प्रचलित हैं अगर जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वह निश्चित तोर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है वह शीग्र ही ध्वनी हो सकता है नमक का यह उपाए रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है परंतु याद रहे दिल से किया हुआ कारिय जरूर सफल होता है दोस्तों भगवान भोलेनात का जयकारा लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव दोस्तों सबसे पहले जो उपाए हम आपको बताने वाले हैं वो आपकी काया पलट कर रख देगा आपको पूरी तरह से धनी बना देगा नमक का ये विशेश उपाए करने से राहु दोश, पित्र दोश, मंगल दोश, भयंकर से भयंकर शनिदोश और दोस्तों यहाँ पर सबसे अहम है कालसर्प दोश जो कि वह भी मात्र इस नमक के उपाए से शीग्र ही दूर हो जाता है दोस्तों, नमक का यह उपाए हम भी जरूर करते हैं शत प्रतिशत आप धनवान हो जाएंगे नमक का ये उपाए आपकी काया पलट कर रख देगा भगवान भोलेनाथ आपसे हो जाएंगे माता पार्वती दोनों हाथों से धन की वर्शा करेंगे साक्षातकार भी कुछ नहीं कर पाएगा इस उपाए से कंगाल भी हो जाएंगे धनी दिन दुगनी रात चौगुनी होगी सबसे पहले तो आपको बता दे यह उपाए इस पावन पवित्र माह में आपको करना बहुत ही आवश्यक है क्योंकि भरोसे से ही ईश्वर को पाया जा सकता है और भरोसा ही आपकी सच्चाई है भरोसा ही आपकी ताकत भी है अगर आपने इस उपाए पर भरोसा कर लिया तो आप साक्षात महादेव की कृपा हासिल कर लेंगे। क्योंकि भरोसे से ही सारे कारे होते हैं और परिपूर्ण और सफल होते हैं। और देखिए दोस्तों, भरोसे पर ये कायम है। अगर भरोसा नहीं तो ये दुनिया भी कबकी नश्ट हो चुकी होती दोस्तों, भी भी खराब हो सकता है। जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वह निश्चित तोर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है। वह शीग्रही ध्वनी हो सकता है। नमक का यह उपाए रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है। परंतु याद रहे, दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है। दोस्तों, भगवान भोलेनात का जैकारा लगाते हुए विडियो को शुरू करते हैं। दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव। दोस्तों, सबसे पहले जो उपाए हम आपको बताने वाले हैं, वो आपकी काया पलट कर रख देगा। आपको पूरी तरह से धनी बना देगा। दोस्तों, कहते हैं, इस उपाए को करने के बाद, कभी किसी से कहना नहीं चाहिए। बिलकुल अपना काम करने के बाद आप अपने जीवन को बदलते हुए देखे आप भी अपना जीवन अगर बदलना चाहते हैं तो यह उपाए जरूर करें दोस्तों आप जानते हैं नमक का दूसरा उपाए दोस्तों किसी بھی दिन चाहे सोमवार का दिन हो या रविवार का यह उपाय किसी भी हाल में कर सकते हैं तुरंत ही फलप्रदान करता है यह उपाय आपकी सभी इच्छाओं को पूरा करेगा चाहे कोई भी इच्छा हो इतनी शक्ती है इस उपाय में कि आप यकीन नहीं कर पाएंगे आईए जानते हैं सौ ग्राम उन्नत की दाल और पचास ग्राम चावल पचास ग्राम डंठल वाली साबुत लाल मिर्च एक पैकेट टाटा नमक, सौ ग्राम सरसों का तेल और पानी की बोतल इन सभी सामग्रियों को एकत्रित कर ले इससे आप किसी थैले में ले जाकर बुजर्ग महिला या बुजर्ग पुरुष को दान दे दे और चुप चाप अपने घर चले आएं और देखें चमतकार इससे आपका भाग्य उदय हो जाएगा जो व्यापार में हो जाएगी माता लक्ष्मी दौनी दौनी चली जाएगी आपके चेहरे पर मुस्कान आ जाएगी भगवान शनी आपके उपर कृपा दृष्टी बरसाएंगे आपका ब्रहस्पती मजबूत हो जाएगा यहां तक की आपका शुक्र भी मजबूत हो जाएगा दोस्तों यह उपाए इतने सारे लाब हासिल कराता है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते चाहे आपके कितने ही पुराने गरीबी ही क्यों ना मात्र इस उपाए को करने से दूर हो जाती है दोस्तों यह उपाए मैं भी जरूर करता हूँ और मुझे लाब पूर्ण हासिल हुआ है यह उपाए कभी किसी को बता कर ना करे चुपचाप करें जो हमने आपको सामगरी बताई है वो एक तरह की आप के लिए जनी बूटियां है इन में से कोई भी सामगरी में ना हो सभी सामगरी पूरी होनी चाहिए इससे आपका कभी अमंगल नहीं होगा आप जीज भी काम में हाथ लगाएंगे वह सफल हो जाएगा कर्ज भी छू मंत्र गायब हो जाएगा ये उपाय में जरूर आप भी एक बार आजमा कर जरूर देखें ये कार्य करने से मुझे बहुत कुछ हासिल हुआ है ये सौ प्रतिशत सच है दोस्तों विदेशी लोग हाथों से नमक गिरने से अशुभ ज्योतिश शास्तर के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधी माना जाता है नमक को अगर आप किसी स्टील या लोहे के बरतन में रखते हैं तो ये चंद्र और शनी का मिलन होगा जो की बहुत ही घातक सिद्ध होता है यहां तक कि आप कंगाल भी हो सकते हैं ये रोग और शोक का कारण बन जाता है नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी भूल कर भी नहीं रखना चाहिए नमक को सदैव काच के पात्र में ही रखना चाहिए बहुत ही शुभ माना जाता है जब कोई व्यक्ती नमक और लोहे के बर्तन में या प्लास्टिक के बर्तन में रख देता है तो उसे गरीबी का सामना करना पढ़ता है चंद्र और शनी नाराज हो जाते हैं दोस्तों में अक्सर खाने में नमक कम हो जाता है और तब आप ऐसी स्थिती में थोणा नमक लेकर खाने में डालते हैं और बाकी फेंक देते हैं जो की बहुत ही अशुभ माना जाता है नमक का गिरना बिलकुल भी अच्छा नहीं माना जाता बुलगारिया जो क्रेन और रोमानिया जैसे देशों में इसे दुर्भाग्य और विवाद का सूचक माना जाता है भारत में इसका गिरना बहुत ही माना गया है नमक को गिराने से चंदरमा और शुक्र दोनों कमजोर हो जाते हैं जिसके कारण देवी लक्षमी भी साथ छोण देती हैं और आज जीवन आपको गरीब रहना पढ़ता। इसलिए नमक की कदर करें दोस्तों और उधार कभी किसी का नमक नहीं खाना चाहिए। कहते हैं नमक का हक अदा करना है। इसलिए भी किसी का नमक उधार मांगकर नहीं खाना चाहिए। इससे उल्टा आपके बुरे दिन शुरू हो सकते हैं नमक सदैव धन देकर ही खरीदना चाहिए इससे आपका चंद्र और अगर आप गलती से भी किसी का नमक खाकर भूल गए हैं तब भी आपको शनिदेव के प्रकोप का सामना करना पढ़ सकता है दोस्तों और शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि शाम के समय कभी किसी से नमक नहीं चाहिए और ना ही देना चाहिए आप अपना नमक शाम के समय किसी और को दे देते हैं तो आपके की सुख सम्रिध्धी ही चली जाती है साथ ही साथ नमक लेने वाला भी बरबाद हो जाता है तीन बार नमक मिले पानी से पोचा जरूर लगाए परंतु याद रहे नमक मिले पानी दोपहर के समय पोचा नहीं लगाना चाहिए दोपहर में जब कोई व्यक्ती घर की साफ सफाई करता है तब इससे घर में लक्षमी नहीं लक्षमी वास हो जाता है माता लक्ष्मी का वास उसी घर में होता है जिसे घर की साफ सफाई सुबह के समय होती है शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि सूर्य उदय होने से पहले घर का दर्वाजा खोल लेना चाहिए नहीं तो माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएगी और वह उसी घर में चली जाएगी जिसका दर्वाजा सूर्य उदय से पहले खुलता हो जादू टोना तंत्र मंत्र बुरी शक्ति बुरी हवा नजर दोश इस उपाय को करने से दो मिनट में सब ठीक हो जाएगा नमक का उपाय थोणा सा डेली वाला नमक ले और थोणा सा आटा ले साप की संख्या में साबुत लाल मिर्च लिए उसमें डंठल होना चाहिए एक टुकना कोयला ले और थोणी सी हल्दी अब इन सभी चीजों को कागज में लपेट कर उसकी नजर उतारी नजर लग गई हो सर के उपर से साथ बार घुमाए चुपचाप इसे अगनी में जला दें अगनी आप किसी पात्र में घर में ही जलाए दोस्तों आप यकीन नहीं एक मिनट में सारी नजर उतर जाएगी ये उपाए खुद हमारी माता जी हमारे उपर वर्षों से करती चली आ रही है ये सौ प्रतिशत कारगर सिद्ध होता है इस से आपकी सभी मनो कामना पूर्ण हो जाएगी क्योंकि नजर से पत्थर भी तूट जाता है आप तो मामूली इंसान है ये उपाए बुरी नजर को कोसों दूर रखता है लाजमी है जब आपके उपर नजर ही नहीं होगी तब आप काम्याबी की और बरहेंगे क्योंकि नजर लगने से हम कुछ नहीं कर पाते हैं इसलिए इसका उतरना भी है ज़रूरी दोस्तों होते समय तकिये के नीचे नमक रखकर सोने से जितनी भी आपके अंदर नेगेटिव उर्जा होगी ये उसको अपने अंदर सोख लेता है और आप सुबह के समय एक आनंद दायक जीवन को महसूस करते हैं जब आप सोते समय तकिये के नीचे नमक रखें तो काले कपड़े में बांध कर रखें फिर इसे संभाल कर रख दोस्तों चाय में नमक नहीं डालना चाहिए बहुत ही अशुब माना जाता है चाय में नमक डाल कर पीने से आपके शरीर में कई घातक बीमारी बन पढ़ती है इससे आपका खून धीरे धीरे जलने लगता है कम होने लगता है आपकी हट्डियाओं कमजोर होने लगती है चाय में नमक कभी न डाले इससे आपकी मृत्यू भी हो सकती है दोस्तों खासकर शनिवार के दिन नमक का दान करना बहुत ही शुब और मंगलकारी माना जाता है इससे व्यक्ति के सभी नवग्रह शांत हो जाते हैं शनी असीम कृपा इनके उपर बरसती है शनिवार के दिन नमक का दान करना आपके लिए खजाने का मार्ग है आप कभी भी धनी हो सकते हैं शनिवार को नमक जरूर दान करें दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और चैनल को सबस्क्राइब करके बाजू वाली बेल आईकॉन को जरूर दबा दें जिससे की आप आने वाली वीडियो सबसे पहले देख सकें मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवा